Hello friends, welcome to komalzkitchen. आज हम बनाने जा रहे हैं sujji ka halwa। Sujji ka halwa बनाने के लिए हमें जिन जिन चीज़ों की ज़रूरत है, सबसे पहले हमें चाहिए 1 cup sujji, Desi ghee और चीनी और थोड़े से बादाम। जितनी हम सूजी ले रहे हैं उससे डबल हमें लेना है पानी। पानी को हमें हल्का सा गर्म कर लेना है, इसे एक बॉयल लगाकर रख लेना है। और सबसे पहले हमें लेनी है एक कढ़ाई, पैन, जो भी आपके पास हो आप उसे ले सकते हो। और इसके गर्म होते इसमें हमें डाल देना है देसी घी। मैं ये हलवा देसी घी में बना सक बना रही हूँ, आप की choice आप जिसमें बनाना चाहें, पर ज़्यादातर हलवा देसी घी में ही अच्छा लगता है। और बादाम की जगह पर आप कोई और भी dryfruits वगैरह यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि सौगी, गरी, काजू, बादाम, पिस्ता, जो भी आपको पसंद हो। जहाँ पर मेरा जो घी है देसी, वो बिल्कुल मेल्ट हो चुका है, गर्म हो चुका है। मैं अब इसमें डालूँगी सूजी। सूजी को हमें हमेशा छान कर ले लेना है ताकि उसमें कोई भी गंदगी वगैरह जो कुछ भी हल्का फुल्का हो निकल जाए। और जहाँ पर मैंने सूजी को घी में डाल दिया है और हल्के हल्के हाथों से इसे मिला रही हूँ। और आप देखेंगे जब हमने सूजी को घी में डाल दिया है ना, तब उसमें हल्की सी झाग बननी शुरू हो जाती है। इस ऐसा इसलिए हो जाता है क्योंकि सूजी में नमी होती है। सूजी की नमी को ख़त्म करने के लिए हमें सूजी को हमेशा एक जार में भून कर रख लेना चाहिए, हल्का सा ड्राई रोस्ट करके उसे रख लेना चाहिए। ऐसा करने से हमारी सूजी वो ख़राब नहीं होती और लंबे समय के लिए चल जाती है और उसमें कोई भी कीड़ा वगैरह नहीं लगता और उसमें कोई भी जाली वगैरह नहीं बनती। और जहाँ पर हमारी सूजी हल्की हल्की सी भुनना स्टार्ट हो चुकी है और उसमें झाग बननी शुरू हो गई है। और जैसे जैसे हमें इसे हल्के हल्के हाथों से मिलाते जाएंगे और चारों तरफ से पकाते जाना है। और ऐसा करने से क्या होगा, हमारी सूजी जो साइड से जलेगी नहीं। और इसकी आंच हमें हमेशा धीमी ही रखनी है, तेज़ आंच बिल्कुल नहीं करनी। तेज़ आंच पर ये जल जाएगी और हमारा जो हलवा है ना बिल्कुल वो कड़वा सा बनेगा। अब आप देख सकते हो मेरी सूजी बिल्कुल अच्छे से भुन चुकी है, इसका कलर भी चेंज हो चुका है और इसने जो देसी घी है ना वो भी छोड़ दिया है। और इसका मतलब क्या है कि हमारी सूजी अच्छे से भून चुकी है। जहाँ पर मैं क्या करूँगी, इसमें अब चीनी मिक्स करूँगी। और आप चाहे तो चीनी को पानी में भी उबाल कर या उसकी चाशनी बनाकर भी यूज़ कर सकते हो, बट मैं जहाँ पर चीनी को डायरेक्ट यूज़ करूँगी। मैं ऐसा इसलिए कर रही हूँ क्योंकि कभी-कभी ना सूजी पानी को कम और ज़्यादा ऑब्जर्व करती है, पानी थोड़ा सा ज़्यादा भी लग सकता है। जैसी आपको हलवे की थिकनेस चाहिए या कंसिस्टेंसी चाहिए, आप उतना पानी उसमें हल्का सा ज़्यादा डाल सकते हैं। जहाँ पर मैं सूजी में थोड़ा-थोड़ा करके पानी डाल रही हूँ ताकि वो अच्छे से मिक्स हो जाए, जो मेरी चीनी भी है वो अच्छे से मेल्ट हो जाए। मैंने जहाँ पर जितनी सूजी ली थी उससे डबल पानी लिया है, मैंने उतना ही पानी यूज़ किया है क्योंकि मेरी सूजी ने उतना ही पानी ऑब्ज़र्व किया है। तो यहाँ पर मैंने जो सारा पानी है वहाँ इसमें मिक्स कर दिया है। आप देख रहे हो अभी ये देखने में हल्का सा पतला लग रहा है, बट डरने की कोई बात नहीं है। जो सूजी है वो पानी को ऑब्ज़र्व कर लेगी और उसकी थिकनेस है वो और भी गाढ़ी होती जाएगी। हमें इसे एक दो मिनट और भूनना है। sujji ka halwa बनने में ज़्यादा देर नहीं लगती, ज़्यादा से ज़्यादा दस पंद्रह मिनट ही लगते हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हो कि हमारी सूजी हल्की सी फूल चुकी है, इसमें बबल आने स्टार्ट हो चुके हैं और ऑलमोस्ट हमारा हलवा है जो बनकर बिल्कुल तैयार हो चुका है। अब मैं इसे हल्का सा और मिक्स करूँगी और मिक्स करते ही इसकी जो थिकनेस है वो आपके सामने है और इसने पैन को बिल्कुल छोड़ दिया है। जब ऐसे आपका हलवा दिखना लग लग जाए तो आप समझ जाना कि आपका हलवा बनकर बिल्कुल तैयार है। जहाँ पर मेरी सूजी जो हलवा है बनकर बिल्कुल तैयार है, जो देखने में बहुत अच्छा लग रहा है। और अब इसकी garnish करने के लिए मैंने जो dryfruits बादाम लिए उसे हल्का सा इसके ऊपर लगाऊंगी। और आप इसकी जगह पर कोई भी और dryfruits अपनी choice के अकॉर्डिंग यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि कुछ भी आप सौगी वगैरह, गरी, काजू, बादाम, पिस्ता, जो भी आपको पसंद हो। मैंने, मेरे पास जहाँ पर बादाम पड़े थे तो मैंने बादाम यूज़ किए हैं। और अब मैं इसे इसे सर्विंग बोल में डालूँगी और सर्विंग डोल बोल में डालकर मैं इसे हल्का सा garnish करूँगी बादाम के साथ। आप जहाँ पर चाहें तो हल्का सा एक चम्मच देसी घी और लगा सकते हैं अगर आपको घी ज़्यादा पसंद हो तो, बट मैं यहाँ पर बिल्कुल नहीं डालूँगी। मैंने इसे हल्का सा garnish किया है और इसे सर्व के लिए बिल्कुल तैयार कर दिया है। आप ये हलवा बनाकर अपनी वीडियो और अपने विचार मेरे साथ ज़रूर शेयर करना और आप बताना कि आपका ये हलवा और आपकी रेसिपी कैसी बनी। अगर आपको मेरी ये हलवे की रेसिपी अच्छी लगी और प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करना अपने दोस्तों के साथ, अपनी फैमिली के साथ। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करना। और तब तक के लिए मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। Good bye.